हेलो दोस्तों, आज यहाँ बात करने वाले हैं एक ऐसे टूल के बारे में जिसकी मदद से आसानी से आप अपने वीडियो के लिए बेस्ट कीवर्ड को रिसर्च कर सकते हैं। साथ ही ये टूल आपके वीडियो के लिए बेस्ट कीवर्ड भी सजेस्ट करेगा, यानी कि किस कीवर्ड पर आपको काम करना चाहिए यह भी आपको दिखाएगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं vidIQ टूल्स की। ये एक ऐसा टूल है कि अगर आपका एक YouTube चैनल है और आप अपने YouTube चैनल पर सब्सक्राइबर गेन करना चाहते हो, यानी कि सब्सक्राइबर बढ़ाना चाहते हो या फिर वीडियो पर व्यूज पाना चाहते हो, तो यह vidIQ जो टूल है ये आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकता है। तो चलिए अब vidIQ के बारे में हम आपको विस्तार से समझा देते हैं। तो सबसे पहले तो हमें गूगल पर आना है और यहां पर आने के बाद हम सर्च करते हैं vidIQ। अब जैसे हम vidIQ लिखकर सर्च करते हैं तो यहां पर कुछ आपको लिंक देखने को मिलेंगे वेबसाइट के। हमें क्या करना है, यहां पर थोड़ा सा नीचे आना है और यहां पर लिखा मिलेगा आपको vidIQ how to get more views and subscribers on YouTube. बस हमें क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे हमने इसके ऊपर क्लिक किया तो कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहां पर सबसे पहले क्या है कि दो तरीके टूल्स इसमें मिलेंगे आपको। पहला vidIQ क्या है, पेड वाला है जिसमें आपको पैसे लगाने पड़ेंगे, पैसे देने पड़ेंगे, तो इसका जो पेड वर्जन है वो मिल जाएगा आपको, ठीक है। उसमें बहुत सारे फंक्शन मिलते हैं। लेकिन अगर आप पैसे बर्बाद नहीं करना चाहते हैं, पैसे नहीं लगाना चाहते, तो आप इसका फ्री टूल भी यूज कर सकते हैं। अब इसके लिए यहां पर लिखा है साइन अप फॉर फ्री। हमें क्या करना है कि यहां पर लिखा है ईमेल एड्रेस, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि कोई भी अगर आपका ईमेल एड्रेस है तो उसे यहां डाल देना। नीचे लिखा है आपको पासवर्ड, तो यहां पर कोई अपनी तरफ से एक पासवर्ड को टाइप कर देना। याद रहे कि आप पासवर्ड जो लिखोगे वो आपका उस ईमेल का नहीं होना चाहिए जो आपने यहां पर टाइप किया है। कोई भी एक आप पासवर्ड अपनी तरफ से यहां पर जनरेट करके डाल सकते हैं। जैसे आप इन्हें फिल करोगे तो यहां पर आपको साइन अप फॉर फ्री के ऊपर क्लिक करना है। तो चलिए सबसे पहले तो यहां पर हम ईमेल एड्रेस और पासवर्ड को फिल करके साइन अप फ्री के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। अब साइन अप फॉर फ्री पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब जो ईमेल आपने वहां पर डाला होगा उस ईमेल पर एक मेल गया होगा जहां पर आपको ईमेल को कंफर्मेशन यानी कि अकाउंट को कंफर्मेशन करने के लिए कहा गया होगा, तो उस पर क्लिक करके आप अपने अकाउंट को कंफर्मेशन कर लीजिए। अब यहां पर कहा जा रहा है कि ऐड योर youtube channel, यानी कि अब हमें अपने यूट्यूब चैनल को ऐड करना है। उसके लिए यहां पर लिखा मिल रहा है ऑथेंटिकेट योर youtube channel, तो सिंपली हम इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे हमने इसके ऊपर क्लिक किया तो थोड़ा सा यहां पर यह समय लेगा और हमारे अकाउंट को साइन अप करने के लिए पहुंचा देगा। अब देखिए यहां पर हमें कुछ मेल वगैरह मिल रहे हैं, ठीक है। तो हमारे अकाउंट को कहा जा रहा है कि किस अकाउंट से आप यहां पर साइन अप करना चाहते हो, ठीक है। तो यहां पर हमारा क्या है कि जो हमारा यूट्यूब चैनल है वो इस अकाउंट पर बना हुआ है, तो हम क्या करते हैं कि इस अकाउंट को चूज कर लेते हैं।
जैसे हमने इस अकाउंट को चूज कर लिया जिस अकाउंट पर आपका ईमेल चैनल बना हुआ है, तो यहां पर अब कहा जा रहा है कि आप इन्हें किस चीज का एक्सेस देना चाहते हो। यानी कि सबसे पहले क्या होगा कि इन्हें आपको आपके YouTube चैनल का एक्सेस देना होगा ताकि आपके पूरे YouTube चैनल को ये कैलकुलेट कर सके और बेस्ट जो सजेशन है आपके चैनल के लिए दिखा सके। अब देखिए क्या है कि हमारा ये YouTube चैनल है जो हमने क्रिएट किया था स्पोर्टी फीड, तो हम क्या करते हैं कि इसका एक्सेस इनको देना चाहते हैं। हमने क्या किया कि ये चैनल जो हमारा है इसके ऊपर क्लिक कर दिया। जैसे इसके ऊपर हमने क्लिक किया तो यहां पर थोड़ा टाइम लगेगा। अब यहां पर कहा जा रहा है कि vidIQ want to access your Google account. तो देखिए हमने अपने चैनल का एक्सेस दिया है इनको, ठीक है। हमने अपने ईमेल आईडी का जो एक्सेस है वह नहीं दिया है, हमने अपने चैनल का एक्सेस दिया है। अब यहां पर एक ऑप्शन है अलाउ। अब देखिए ये यूट्यूब से सर्टिफाइड है, यानी कि गूगल से सर्टिफाइड है, इस वजह से कोई भी दिक्कत नहीं है, बिल्कुल ट्रस्टफुल है इसमें, ठीक है। तो यहां पर अलाउ आपको लिखा मिल रहा है, अलाउ पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हमने इसके ऊपर क्लिक किया तो उसके बाद क्या होगा, अब देखिए आपको जब लॉगिन करना होगा तो लॉगिन करने के लिए आपके पास दो चीजें हैं। एक तो आपका मेल आईडी है जिससे आपने साइन अप किया था और उसका जो आपने पासवर्ड डाला था वो भी आपको वहां पर देखने को मिल जाएगा। अब आपके vidIQ का एक डैशबोर्ड ऐसा कुछ ओपन होकर आ जाएगा। यहां पर कुछ पॉपअप शो करेंगे तो यहां पर एक पॉपअप है ऐड माई कीवर्ड्स। तो यहां पर सबसे पहले मैं एक कीवर्ड को ऐड करता हूं, तो नीचे कुछ कीवर्ड सजेशन में दिए जा रहे हैं। चाहो तो आप अपनी तरफ से कोई भी कीवर्ड यहां पर टाइप कर सकते हो। तो मैं एक सजेशन से कीवर्ड ले लेता हूं। जैसे जो मेरा चैनल है वो स्पोर्ट के ऊपर रिलेटेड है। अब यहां पर स्पोर्ट्स हाईलाइट, ये जो कीवर्ड है मैं इसको क्लिक कर देता हूं। तो देखिए स्पोर्ट का जो कीवर्ड है यहां पर टाइप हो गया है। अब मैंने क्या किया कि यहां पर और कोई कीवर्ड लगेगा मुझे तो मैं यहां पर इसे कर देता हूं, बाकी अभी कुछ नहीं, मैं एक ही कीवर्ड को यहां पर रहने देता हूं। अब मैंने क्या किया, यहां पर इसे सेव कर दिया। अब जैसे मैंने यहां पर इसे सेव किया तो हम देख सकते हैं कि इस कीवर्ड से रिलेटेड कुछ यहां पर सजेशन हमें दिखाना शुरू कर दिया। अब देखिए यहां पर क्या-क्या चीज आपको मिल सकती है। सबसे पहली बात, यहां पर आपको कीवर्ड अपॉर्चुनिटी मिलती है, यानी कि आप कीवर्ड को सर्च कर सकते हैं। अब यहां पर देखिए कुछ कीवर्ड दिखा रहा है, क्योंकि हमने यहां पर जो कीवर्ड है वो स्पोर्ट को लेकर सिलेक्ट किया है, तो यहां पर स्पोर्ट से रिलेटेड कुछ कीवर्ड दिखाना शुरू कर दिया, जैसे Premier League highlights, Premier League highlights today, कुछ ऐसा कीवर्ड। अब उनकी सर्च वॉल्यूम कितनी है, कंपटीशन कैसा है, उसमें कंपटीशन भी आपको दिखा रहा है, सभी में मीडियम कंपटीशन है, ठीक है। ओवरऑल रिजल्ट भी यहां पर दिखा रहा है, ठीक है। अगर आप कीवर्ड रिसर्च करना चाहते हैं तो यहां पर लिखा है ओपन कीवर्ड रिसर्च, इस पर क्लिक करके आप आसानी से कीवर्ड को रिसर्च करेंगे तो बहुत सारे कीवर्ड वहां पर आपको दिखाए जाएंगे। अब उन कीवर्ड का आपको सर्च वॉल्यूम दिखाएगा, आपको यह भी दिखाएगा कि किस कीवर्ड पर आपको काम करना चाहिए, किस कीवर्ड का कैसा कंपटीशन है, मीडियम है, इजी है या फिर काफी हाई है। तो ये देखकर आप उस कीवर्ड पर आसानी से फोकस कर पाओगे, ठीक है।
अब यहां पर देखिए क्या है, आप अपने कॉम्पिटिटर को भी जोड़ सकते हैं, यानी कि जिस भी जो भी जिससे आप कॉम्पिटिटर अपना समझते हैं उस कॉम्पिटिटर को लाकर और जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो उस चैनल जो है, उस चैनल का लिंक जो है या उस चैनल का नाम आप यहां पर लाकर सर्च करते हैं और इसे ऐड कॉम्पिटिटर में जोड़ देंगे, ठीक है। तो जो आपका चैनल है, चैनल का नाम लाकर यहां पर सर्च करेंगे जो आपका कॉम्पिटिटर्स होगा और उसे यहां पर आसानी से जोड़ सकते हैं। इसके बाद जो भी आपके कॉम्पिटिटर्स हैं वो कैसा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, किस टाइप का वो काम कर रहे हैं, वो भी आपको देखने को मिलता रहेगा। तो उसके अनुसार आप कॉम्पिटिटर की सारी चीजों को समझ सकोगे और आसानी से काम कर सकोगे। अब हालांकि यहां पर ज्यादा चीजें अभी कुछ नहीं दिखाया गया है क्योंकि आपने लेटेस्ट में इसे स्टार्ट किया है, ठीक है। तो आपको कुछ ऐसा मिलेगा। अब जैसे आपके वीडियोज आपके चैनल पर आते जाएंगे तो आपके लिए बहुत सारी चीजें यहां पर मिलती जाएंगी। नीचे आने पर यहां पर आपको दिखाया जा रहा है कि top videos from YouTube channel, ठीक है। तो यहां पर जो हमने वीडियोज अभी अपलोड किए हैं, दो तीन ही अपलोड किए हैं, तो वहां पर हमें व्यूज दिखा रहा है, ठीक है। व्यूज प्रति आवर दिखा रहा है, यानी कि लास्ट आवर में कितने व्यूज आए हैं, तो अभी कुछ नहीं आया है। वॉच टाइम भी दिखा रहा है, आपको सारा कुछ देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहां पर आपका सब्सक्राइबर्स ओवरव्यू अभी सब कुछ छिपा हुआ है क्योंकि अपग्रेड टू प्रो, यानी कि जब आप प्राइस दोगे, पैसा दोगे, इसे खरीदोगे तो आपको ये सब चीजें ओपन करके दिखाएगा। इसके बाद ये रहा आपका एक्सटेंशन। अब यहां से क्या होगा, आपका सारा चीज दिखाएगा, ठीक है। मोनेटाइजेशन ट्रैकर आपको दिखाएगा कि आपको यूट्यूब से जब पैसे मिलते हैं तो उसका कुछ क्राइटेरिया होता है, एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे करने होते हैं, चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम पूरा करना होता है, ठीक है। तो उसके लिए आपको दिखाएगा कि कितना आपने क्राइटेरिया पहुंच गए हो, आप कितना पूरा कर लिया है, ठीक है। इसके बाद क्या होगा कि अब यहां पर हम चलते हैं डैशबोर्ड में अभी थे। अब डैशबोर्ड के बाद हम आते हैं कीवर्ड में। कीवर्ड पर जैसे हमने यहां पर क्लिक किया तो यहां पर देखिए आपको कीवर्ड का एक ऑप्शन दिखाई दिया। तो जैसे मैंने अभी यहां पर सर्च कर लिया, आ, मैंने यहां पर सर्च कर दिया क्रिएट इंस्टाग्राम, एक सेकेंड मैं इसे टाइप कर लेता हूं, ओके, क्रिएट इंस्टाग्राम पेज, ठीक है। मैंने यहां पर ये टूल्स जो कीवर्ड था इंस्टाग्राम, ठीक है, तो मैंने क्रिएट इंस्टाग्राम पेज इस जो कीवर्ड था इसे यहां पर टाइप किया और टाइप करके मैंने इसे सर्च कर लिया। अब जैसे मैंने इसे सर्च किया तो देखते हैं यहां पर बहुत सारे कीवर्ड दिखाना स्टार्ट किया, ठीक है, कीवर्ड बहुत सारा दिखाना स्टार्ट किया। इसके अलावा यहां पर ट्रेंडिंग वीडियो भी दिखाना स्टार्ट कर दिया कुछ, ठीक है, जिन्होंने इंस्टाग्राम पेज के ऊपर वीडियो बनाए हैं। तो अब देखिए क्या है कि यहां पर हालांकि ज्यादा नहीं दिखाएगा, थोड़े से कम ही दिखाएगा क्योंकि आपको इसे अपग्रेड टू प्रो करना पड़ेगा, पैसे देकर खरीदना पड़ेगा, तो यहां पर आपको बहुत सारे कीवर्ड दिखाएगा, लेकिन फिर भी इतने से हमारा काम चल जाएगा। तो यहां पर आप देखोगे तो यहां पर हमें क्रिएट इंस्टाग्राम पेज दिखा रहा है, how to create Instagram page. अगर इस पर देखोगे तो रिलेटेड स्कोर 4.9 का है, सर्च वॉल्यूम इसका काफी हाई है, ठीक है। कंपटीशन की बात की जाए तो कंपटीशन इसका मीडियम है, ठीक है। इसके बाद नंबर ऑफ वर्ड्स, तो ये 5 नंबर का कीवर्ड है, यानी कि ये भी ठीक है। ओवरऑल स्कोर भी आप देख सकते हैं। तो यहां पर अगर आप केवल इंस्टाग्राम सर्च करोगे, इंस्टाग्राम कीवर्ड पर काम करोगे तो इस पर कंपटीशन बहुत हाई है, ठीक है। आप यहां पर चेक कर सकोगे। तो यहां पर ये क्योंकि ये शॉर्ट टेल कीवर्ड था, अब यहां पर ये लॉन्ग टेल कीवर्ड है, जैसे क्रिएट इंस्टाग्राम पेज, तो इसके बाद क्या है, यहां पर इसका जो सर्च वॉल्यूम है काफी कम है। अब इसका जो कंपटीशन है काफी लो है, तो आप इसके ऊपर काम कर सकते हैं इस कीवर्ड के ऊपर। अब यहां पर क्या है कि बहुत सारे आपको सजेशन में वीडियोस भी दिखाना स्टार्ट कर दिया है कि किन किन लोगों ने यहां पर इंस्टाग्राम पेज के ऊपर वीडियो बनाए हैं, तो इन्हें भी आप देख सकते हो। इसके बाद यहां पर अब चलते हैं कॉम्पिटिटर के ऊपर, ठीक है। तो यहां पर एक ऑप्शन है कॉम्पिटिटर। कॉम्पिटिटर के ऊपर जैसे हमने क्लिक किया तो यहां पर क्या है कि हमें जैसे हम वहां पर कॉम्पिटिटर को जोड़ देंगे, अभी तो कॉम्पिटिटर को किसी को जोड़ा नहीं गया है, तो जैसे कॉम्पिटिटर को जोड़ेंगे तो यहां पर आ, जो कॉम्पिटिटर्स होंगे उन कॉम्पिटिटर्स का सब्सक्राइबर्स दिखाएगा, वीडियोस भी दिखाएगा, ओवरऑल डेली व्यूज कितना आ रहा है, ठीक है, ये भी दिखाया जाएगा, एवरेज सब्सक्राइबर पर डे का कितना आ रहा है, एवरेज वीडियोस कितना आ रहा है, एक दिन में वो कितना वीडियोस बना लेते हैं। तो ये सारा कुछ आप यहां से क्लिक क्लिक कर करके देख सकते हो। तो देखिए अब हम वापस से गूगल पर आ जाते हैं, क्योंकि अब हमें चाहिए होगा vidiq का एक्सटेंशन, क्योंकि हम बार-बार vidiq की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करके वहां पर अपना डैशबोर्ड नहीं देखेंगे, हम इसके एक्सटेंशन का इस्तेमाल करेंगे। तो गूगल पर आने के बाद हम यहाँ पर सर्च करते हैं vidIQ extension for Chrome. अगर आप क्रोम की जगह पर फायरफॉक्स यूज करना चाहते हो, कर रहे हो, तो आप यहाँ पर फायरफॉक्स भी लिख सकते हो, लेकिन मैं क्रोम यूज कर रहा हूं तो मैंने यहाँ पर क्रोम लिख लिया, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पर सर्च लिखा है तो सिंपली सर्च के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब यहां पर आपको कुछ लिंक देखने को मिलेंगी, तो यहां पर लिखा है vidIQ vision for YouTube Chrome extension. Simply क्या करेंगे, इसी के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब जैसे इसके ऊपर हमने क्लिक किया, क्योंकि एक्सटेंशन पूरी तरह से फ्री है, ठीक है, तो इसके लिए आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब यहां पर आप देखोगे कि vidIQ vision for YouTube यहां पर आपको एक्सटेंशन आ जाएगा। यहां पर लिखा होगा ऐड एक्सटेंशन, अभी रिमूव एक्सटेंशन लिखा है क्योंकि मैंने इसे ऑलरेडी ऐड कर लिया है। तो यहां पर लिखा होगा ऐड एक्सटेंशन। आपको क्या करना है कि सिंपली ऐड एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे तो यह प्लगइन जो होगा इसका एक्सटेंशन, ठीक है, ये डाउनलोड होगा, इंस्टॉल होगा और ऑटोमेटिक अपलोड होकर आपके क्रोम पर ऐड हो जाएगा। अब देखिए ये आपको कहां देखने को मिलेगा, यहां पर आप देख रहे हो, यहां पर आपको राइट साइड में आपकी विंडो में ऊपर की तरफ आईक्यू लिखा हुआ मिल रहा है, तो यही बस है आपका vidiq, ठीक है। अब अगर आपको यहां पर ये शो नहीं कर रहा है तो यहां पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहां पर आपके सामने आपका vidIQ vision for YouTube आपको एक्सटेंशन देखने को मिलेगा। सामने यहां पर आपको पिन लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। आपको इस पर क्लिक कर दोगे तो यह आपका पिन हो जाएगा और ये ऐसे आपका दिखना शो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए एक्सटेंशन हमारा ऐड हो गया है। अब हम क्या करते हैं कि वापस से चलते हैं यूट्यूब पर।
अब YouTube पर हम आ चुके हैं। YouTube पर आने के बाद हमें क्या करना है कि इस एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे हम इस एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद क्या होगा कि कुछ ऐसा हमें दिखाई देगा। जब आप पहली बार इसे क्लिक करोगे तो यहां पर ये सारी चीजें इनेबल नहीं होंगी, कुछ भी आप क्लिक करोगे तो क्लिक नहीं होगा। सबसे पहले क्या होगा कि नीचे आपसे लॉगिन करने के लिए कहा जा रहा होगा। तो यहां पर क्या करना है कि आपने जो vidiq की वेबसाइट पर जाकर जो अपना अकाउंट बनाया है वहां पर जो ईमेल आईडी और पासवर्ड डाला था वो आपसे डालने के लिए कहा जाएगा। आपको उनको फिल कर देना है। फिल करने के बाद लॉगिन कर देना है। लॉगिन करोगे तो बस सारी चीजें फिर आपकी सेट हो जाएंगी और ऐसे सारा डैशबोर्ड आपके YouTube चैनल का और जो भी वीडियोज होंगे सारा कुछ ओपन हो जाएगा। अब जरा बताते हैं कि देखिए कैसे अब आपका vidIQ extension यहां पर काम करता है। देखिए कैसे काम करेगा। तो मैंने क्या किया कि मैं इसके होम पर आ गया। होम पर आने के बाद मैंने क्या किया कि यहां पर किसी भी एक वीडियो को ओपन कर लिया। अब मैं क्या करता हूं कि इसे एक बार रिफ्रेश कर देता हूं वापस, ठीक है, क्योंकि बिल्कुल फ्रेश तरीके से हम YouTube पर काम कर रहे हैं यहां पर। तो जैसे मैंने इसे रिफ्रेश किया तो रिफ्रेश करने के बाद क्या हुआ कि यहां पर चलिए मैं किसी एक वीडियो को अब ओपन करके दिखा देता हूं। तो यहां पर है एक टेक्निकल गुरुजी का वीडियो है, तो मैंने क्या किया इसे ओपन कर लिया। अब जैसे मैंने इसे ओपन किया तो आप देख सकते हो कि राइट साइड में इस वीडियो का सारा काम स्टार्ट हो गया, ठीक है। अब अभी ये थोड़ा सा टाइम लेगा, जल्दी ही ये सारी चीजें इस वीडियो की कवर कर लेगा। तो ठीक है, तो ये वीडियो चलने देते हैं और यहां पर हम बात करते हैं कि देखिए इसने इस वीडियो का क्या-क्या एब्जॉर्ब किया है। तो सबसे पहले देखो यहां पर दिखाया इस वीडियो का ओवरव्यू, ठीक है। तो vidIQ स्कोर यहां पर दिखा रहा है इस वीडियो का 81.3, यानी कि लगभग 81.3 है आउट ऑफ 100, ठीक है। पर आवर इसके व्यूज कितने आ रहे हैं तो आप यहां पर देख सकते हो कि पर आवर व्यूज आ रहे हैं इस वीडियो के टेक्निकल गुरुजी के, जो इन्होंने अभी डाला हुआ है कुछ दिनों पहले, ठीक है। तो यहां पर आ रहे हैं 2154 व्यूज आ रहे हैं इनके पर आवर, ठीक है। इसके बाद टोटल व्यूज जो इस वीडियो पर आए हैं वो लगभग 1,82,000 आए हैं, ठीक है। ड्यूरेशन जो इस वीडियो की है वो भी दिखा रहा है 6 मिनट 16 सेकंड का वीडियो है। आपको वो वीडियो भी दिखाया जाएगा जो थंबनेल लगा हुआ है जिसका, ठीक है। अब इसमें क्या करते हैं, हम थोड़ा सा नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद यहां पर आपको लाइक और डिसलाइक का रेशियो भी दिखाएगा पूरा कि कितने लोगों ने लाइक किया है यहां पर। तो देख सकते हो कि लाइक रेशियो है 96, यानी कि 100 में से 96 लोगों ने इस वीडियो को लाइक किया है। यूट्यूब पर जो कितने लाइक हुए हैं यहाँ पर, तो 20 पॉइंट लगभग 20,000 से ज्यादा इस वीडियो पर लाइक आए हुए हैं, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पर। तो जैसा यहाँ पर देखिए वीडियो पर 20,000 करीब लाइक है, 709 डिसलाइक है, यहाँ पर भी टोटल दिखा रहा है आपको, ठीक है। इसके बाद एफबी लाइक्स, फेसबुक पर कितने लाइक्स आए हुए हैं, ठीक है, जो इन्होंने ऐड करके रखा होगा यहाँ पर, तो यहाँ पर भी देख सकते हो आपको सारा कुछ दिखा रहा है। अब जरा नीचे आते हैं यहाँ पर हम। नीचे आने के बाद इसमें क्या देखने को मिलता है, कि स्कोर देखने को मिलता है आपका एसईओ स्कोर, मतलब कितना अच्छा इन्होंने एसईओ किया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, अपना कर्सिव लेकर पहुंचोगे तो यहाँ पर आपको सारा परफॉर्मेंस दिखाना स्टार्ट कर देगा। इसके बाद यहाँ पर आप देखोगे तो आपको ये सब देखने को मिल जाएगा कितना किसका स्कोर है, इनके एसईओ का, कैसे इन्होंने वीडियो क्रिएट किया है, ठीक है। तो यहां से आकर आप इसे चेक करोगे। अब यहां पर देखिए, यहां पर लिखा है कि वीडियो ऑप्टिमाइजेशन चेकलिस्ट, टाइटल, सारी चीजें इन्होंने चेक कर ली हैं। जरा नीचे आ तो नीचे आकर यहां पर देखते हैं कि इनके चैनल पर टोटल कितने व्यूज आ चुके हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो इतने एवरेज डेली व्यूज कितना है, 1.2 मिलियन आता है। इंडिया का चैनल है, कंट्री भी दिखाएगा आपको, ठीक है। व्यूज लास्ट लास्ट 30 दिन में कितने इनके व्यूज आए हैं चैनल पर वो भी दिखाएगा। टोटल सब्सक्राइबर कितने हैं तो 21.1 मिलियन। अब चलिए इनका एक बार चैनल हम आपको चेक करके दिखा देते हैं। तो देखिए 21.1 मिलियन व्यूज है, सब्सक्राइबर्स हैं इनके, ठीक है। तो देखिए सब्सक्राइबर भी यहाँ पर आपको उतना ही दिखा रहा है बिल्कुल, ठीक है, यानी कि सारा चीज बिल्कुल करेक्ट दिखाता है। सब्सक्राइबर रैंक इनकी दिखा रहा है, यानी कि कौन से नंबर पर है, ठीक है। व्यूज रैंक दिखा रहा है इनकी, तो सारा कुछ दिखाएगा। अब इनके वीडियो में जो टैग वगैरह लगे हैं वो टैग भी दिखाएगा, ठीक है, कि कौन कौन से टैग इन्होंने अपनी वीडियोस में यूज किए हैं और कौन सा टैग कितने नंबर पर रैंक कर रहा है ये भी आप देख सकते हो। यहां पर लिखा है at the rate has eight, मतलब ये आठवें नंबर पर टैग जो है वो रैंक कर रहा है और ये आठवें नंबर पर जो इनका वीडियो है रैंक करा रहा है, ठीक है। तो यहां नहीं कि यहां से आप टैग भी चेक कर पाओगे कौन से टैग यूज किए गए हैं, तो आप अपने कॉम्पिटिटर के वीडियो को आसानी से देखकर उसका एनालिसिस कर पाओगे। टॉपिक कौन सा है, लाइफ स्टाइल, साइंस और टेक्नोलॉजी इनका है। चैनल पर कौन कौन से टैग्स लगा कर रखे हैं ये तो आप नहीं देख पाओगे, लेकिन इसकी मदद से आप आसानी से चेक कर पाओगे। तो यहां से आप इसे चेक कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद बस यहां पर आपको कुछ और वीडियोस दिखाए जाएंगे जो बिल्कुल इसी से रिलेटेड होंगे, तो आपको ये सजेशन करेगा कि आप इन वीडियो को भी चेक कीजिए, ठीक है। तो यहां से आप इस एक्सटेंशन की मदद से आसानी से चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर जो ये टैग है, ठीक है, इन सभी के भी जितने भी लोगों ने यहां पर कमेंट किया है इनके सभी के भी सब्सक्राइबर यहां पर दिखा रहा है कि कितने इसके सब्सक्राइबर हैं। अगर ये चैनल है, ठीक है, तो इसका कितना कमेंट करने वाले लोगों का भी सब कुछ दिखाएगा। इसके बाद अगर आप इसके बारे में सारा कुछ देखना चाहते हो तो यहां से क्लिक करके आप देख पाओगे। तो कहने का मतलब बहुत ही अच्छा एक्सटेंशन है यहाँ पर, बहुत ही अच्छा प्लगइन है यहाँ पर vidIQ, और काफी ज्यादा बेनिफिट साबित हो सकता है और बेनिफिट मिल सकता है आपको इस vidIQ plugin से। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपको जानकारी पसंद आई होगी और ऐसे करके आप अपने चैनल को आसानी से ग्रो करा सकते हैं, अच्छे सब्सक्राइबर गेन कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा व्यूज कमा सकते हैं। अगर दोस्तों ट्यूटोरियल पसंद आया हो तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आज के ट्यूटोरियल में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में।